Hello and I welcome you all Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. सो हाल ही में तालिबान ने जो Trade है भारत के साथ Afghanistan का ये कर दिया है बंद। यहाँ पे आप देखोगे आर्टिकल है, Taliban seal Afghan Pakistan land border trade route, imports from India hit. और यहाँ पे आप देख पाओगे ये स्टेटमेंट है by Ajay Sahai. He is the director general of federation of Indian exports organisations. ये यहाँ पर कह रहे हैं कि अभी के लिए जो भी Trade हम करते थे Afghanistan के साथ थ्रू Pakistan, ये अभी हम नहीं कर पा रहे। जबकि मैं यहाँ पर ऐड कर दूं कि कुछ ही मिनट्स पहले तालिबान ने यह क्लैरिफिकेशन दी है कि हम किसी कंट्री के साथ Trade नहीं रोकना चाहते, बस अभी के लिए कुछ हम चेंजेस कर रहे हैं, तो हो सकता है कि Trade में कुछ डिले आए। नाउ तालिबान ऑफिशियली जो भी कहे, ग्राउंड रियलिटी अभी के लिए ये है कि India और Afghanistan प्रॉपरली Trade नहीं कर पा रहे। अब इमीडिएटली मुझे पता है आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा, अच्छा सर एक मिनट रुको, India की तरफ से स्टेटमेंट ये आई है कि Afghanistan और भारत Pakistan के थ्रू Trade नहीं कर पा रहे, मगर Pakistan से तो हम वैसे ही Trade नहीं करते। जब भारत Pakistan अभी के लिए Trade नहीं कर पा रहे क्योंकि Pakistan ने Trade ब्लॉक कर रखा है भारत के साथ, तो India और Afghanistan आपस में व्यापार कैसे करते थे थ्रू Pakistan? तो सब कुछ क्रिस्टल क्लियर यहाँ पे मैं कर दूंगा। A lot to know, a lot to discuss as always, but before we begin एक प्रश्न यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा। दुनिया की कोई भी सरकार हो, जब वो पॉलिसी बनाती है, जब वो नीति बनाती है एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स की, तो इस पॉलिसी को हम क्या कहते हैं? Commercial policy, fiscal policy, finance policy या फिर मॉनेटरी पॉलिसी? कमेंट सेक्शन में करिए आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। नाउ सबसे पहले बेसिक्स यहां पर जान लो ताकि आपके माइंड में कुछ कंफ्यूजन ना रहे। हाल ही में 9 अगस्त 2021 को दो साल हो गए जब से Pakistan ने भारत के साथ डिप्लोमेटिक और इकोनॉमिक टाइज कट कर रखे हैं। जी हाँ, दो साल से भारत और Pakistan ने ऑफिशियली Trade नहीं किया। यहाँ पे आप देख पाओगे ये आर्टिकल है 2019 का, जब भारत ने आर्टिकल 370 हटाया था तब से Pakistan ने ये कहा कि हम लोग भारत के साथ Trade नहीं करेंगे, और आज भी हम देख रहे हैं कि स्थिति बदली नहीं गई है। अब यहाँ पे आप पूछेंगे कि दो साल हो गए India और Pakistan के बिजनेसमैन Trade नहीं कर पा रहे, तो देखो इसका आंसर है Trade तो हो रहा है मगर महंगा Trade हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर कई आइटम्स हैं वो India से Pakistan जानी ही है, यहाँ की मार्केट में डिमांड है, तो यहाँ पर क्या होता है कि वाघा बॉर्डर से Trade के बजाय सीधा मुंबई से जो ये आइटम्स है ये जाती है यूएई में, यूएई से जाती है कराची में, और इस तरीके से Trade हो रहा है। फ़ायदा यहाँ पे कमा रहा है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और नुकसान यहाँ पे उठा रहे हैं India और Pakistan के बिजनेसमैन। ना यहाँ पे आप कहोगे ठीक है, India Pakistan का Trade अभी के लिए नहीं हो रहा, मगर जो न्यूज़ ये आ रही है वो यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि अब तालिबान ने Afghanistan का Trade India से कट कर दिया है थ्रू Pakistan. तो क्या इसका मतलब ये है कि Pakistan खुद Trade नहीं करता रहा India के साथ, मगर Afghanistan को अलाउ करता रहा कि तुम Trade कर लो विद India? तो इसका आंसर है हाँ।
यहाँ पे आप देखोगे आर्टिकल है 2020 का by the Hindu, Pakistan to allow Afghan exports to India through Wagah border. तो 2020 में Pakistan ने ये कहा कि ठीक है, Afghanistan के जो ट्रक्स हैं ये जाएंगे, ये यहाँ पर Trade कर सकते हैं India के साथ, मगर हम Trade नहीं करेंगे। अब यहाँ पे आप कहोगे ये कैसी जिद है कि एक बार को Pakistan के बिजनेसमैन सफ़र करे मगर इमरान खान की जो पॉलिटिकल इमेज है ये चमकनी चाहिए। तो देखिए यही होता है एक ऐसे देश में जहां पर एक सिंगल पॉइंट पे ऑब्सेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ना यहाँ पे आप पूछेंगे अच्छा ठीक है, तो मतलब India Pakistan का Trade नहीं हो रहा, Afghanistan और India Trade कर रहे थे थ्रू Pakistan, मगर Pakistan ने ये अलाउ किया क्यों? देखिए यहाँ पर थी Pakistan की मजबूरी, क्योंकि Pakistan ने 2010 में एक Trade एग्रीमेंट साइन कर लिया था विद Afghanistan गवर्नमेंट। इस Trade एग्रीमेंट का नाम है Afghanistan Pakistan transit Trade agreement. इसके अंडर क्या लिखा है कि Afghanistan के जो व्यापारी हैं ये Pakistan का लैंड रूट इस्तेमाल करके India को एक्सपोर्ट कर सकते हैं, मगर ये बात क्लियरली लिखी है कि भारत के व्यापारी एक्सपोर्ट नहीं कर सकते Afghanistan को Pakistan का यूज़ करके। तो ये आप कह सकते हैं Afghanistan के लिए सिर्फ एक्सपोर्ट ओनली Trade एग्रीमेंट है विद India. हालांकि इसमें और कंट्रीज भी कवर होती है, मगर प्राइमरली आप अगर देखो इंडियन कंटेक्स्ट से तो इस एग्रीमेंट के अंडर Pakistan ने सिंपली Afghanistan को ये कहा है कि आप भारत को बेच सकते हो, भारत से खरीद नहीं सकते। नाउ इसके बाद आप पूछोगे कि अच्छा तो India एक्सपोर्ट करता कैसे था Afghanistan को? तो ये हम करते थे थ्रू ईरान। हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पर कांडला पोर्ट से यहाँ पर चाबहार पोर्ट में भेजते हैं जो भी हमको सामान बेचना है Afghanistan को, और फिर उसके बाद ईरान के रूट से ये पहुँच रहा Afghanistan में। Afghanistan को हमको कुछ बेचना होता था तो ये बेचते रहे सीधा Pakistan के थ्रू इस तरीके से। और इतना अजीब सा Trade रूट रख के भी India और Afghanistan का जो Trade है ये 2019-20 में 1.5 बिलियन डॉलर्स तक पहुंच गया था, जो मैं कहूँगा काफ़ी इंप्रेसिव है। Afghanistan हमसे क्या खरीदता है? सबसे ज़्यादा ये हमसे परचेज करते हैं शुगर। India एक ह्यूज एक्सपोर्टर है शुगर का। एक बार को Pakistan भी इंडियन शुगर परचेज करना चाहता था, मगर इमरान खान ने ये जो डिसीजन है इसको ब्लॉक कर दिया। और यहाँ पर भी Pakistan ने ये कहा कि एक बार को हम ब्राज़ील से महंगी चीनी परचेज कर लेंगे, मगर भारत के साथ Trade नहीं करना। और चीनी के अलावा हम लोग यहाँ पर टी, कॉफ़ी, फार्मास्यूटिकल्स, दवाइयाँ, बहुत सारी चीज़ें हम एक्सपोर्ट करते हैं टू Afghanistan. ओवरऑल आप अगर देखोगे तो 1.5 बिलियन का जो अमाउंट है इसमें से रफली 850 मिलियन डॉलर ये तो हम ही एक्सपोर्ट करते हैं टू Afghanistan, मतलब कि हम Afghanistan को ज़रा सामान बेचते हैं और उनसे कम परचेज करते हैं। मगर जो आइटम्स हम परचेज करते हैं Afghanistan से वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ड्राई फ्रूट्स की आप अगर देखोगे तो भारत में बहुत कंजम्पशन होती है, चाहे कोई फेस्टिवल हो, वेडिंग हो, न्यूट्रिशनल पर्पस के लिए हो, ड्राई फ्रूट्स की एक ह्यूज मार्केट है इंडिया में और 85% जो हमारे देश में हम लोग ड्राई फ्रूट कंज्यूम करते हैं ये आता है फ्रॉम Afghanistan. तो जैसे ही यहाँ पर तालिबान ने Afghanistan के आसपास के जो भी इनके ट्रेडिंग पॉइंट्स हैं ये कर दिए हैं ब्लॉक, अचानक से भारत में जो ड्राई फ्रूट मार्केट है ये हिल गई है और बताया जा रहा है कि पॉसिबिलिटी है कि आमंड्स, किशमिश, वेरियस जो ड्राई फ्रूट्स हैं इनके दाम सौ रुपये पर केजी से लेकर वन फिफ्टी पर केजी भी उठ सकते हैं, ऐसा अनुमान यहाँ पर लगाया जा रहा है। नाउ अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपका आएगा, तो तालिबान ने बेसिकली ये किया है कि जो भी ट्रेडिंग पॉइंट्स हैं यहाँ पे Afghanistan इंडिया के, ये अभी के लिए रोक दिए हैं। लगता तो यही है कि उन्होंने यहाँ पर ये किया है, इवन दो ऑफिशियली ये कह रहे हैं कि नहीं नहीं हमने ऐसा कुछ किया नहीं है, मगर भारत की तरफ से जो स्टेटमेंट आ रही है उससे लग रहा है कि ग्राउंड लेवल पर Trade ये नहीं होने दे रहे between India and Afghanistan. अब यहाँ पे आप पूछोगे कि तालिबान ऐसा क्यों करेगा? देखिए ये हो सकते हैं प्रेशर टैक्टिक्स। तालिबान चाहता है कि भारत तालिबान को रिकॉग्नाइज करे और अभी के लिए Afghanistan में जो नॉर्दर्न अलायंस राइज कर रहा है उसके समर्थन में भारत ना आ जाए। और ये भी पॉसिबिलिटी है कि इन द फ्यूचर ये भारत पे बनाए और भी प्रेशर इंडियन प्रोजेक्ट्स को रोककर या, या फिर ऑलरेडी जो प्रोजेक्ट्स बन चुके हैं उनको डिस्ट्रॉय करके भारत सरकार को मैसेज सेंड करें कि जल्द से जल्द जो तालिबान की सरकार है इसको रिकॉग्नाइज करो और नॉर्दर्न अलायंस के साथ जो भी रिश्ते इन द फ्यूचर बन सकते हैं सब कुछ अभी के अभी यहाँ पर तोड़ दो। तो इंडिया पर देखिए इवेंचुअली यहाँ पर प्रेशर होगा। For the time being India की नीति यहाँ पर यह है वेट एंड वॉच। अमरुल्ला साले Afghanistan में क्या करेंगे, नॉर्दर्न अलायंस क्या करेगा यहाँ पर, ये कुछ हफ्तों में मैक्सिमम एक दो महीनों में क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आई थिंक इंडिया एक प्रॉपर डिसीजन लेगा regarding the country of Afghanistan. तब तक के लिए पॉसिबिलिटी है कि इंडिया और Afghanistan दोनों जगह जो आम नागरिक हैं उनको जो कमोडिटीज़ है वो महंगी मिले। Afghanistan में चीनी महंगी हो सकती है, इंडिया में ड्राई फ्रूट और महंगे हो सकते हैं। ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट की जो नीति बनती है हर देश में, इसको हम कौन सी पॉलिसी कहते हैं? तो सही उत्तर यहाँ पे ऑप्शन ए है, कमर्शियल पॉलिसी। कमर्शियल पॉलिसी के अंडर आता है इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे क्या टैरिफ लगेगा, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कहाँ पे आप अलाउ करोगे, किस कंट्री के साथ कितना Trade करना है, ये सब आ गया कमर्शियल पॉलिसी में। बाकी आप देखो फिस्कल पॉलिसी में हम डिसाइड करते हैं कि टैक्स कितने लगाएंगे, मॉनेटरी पॉलिसी में हम डिसाइड करते हैं कि बैंक्स का इंटरेस्ट रेट कितना होगा, मनी सप्लाई कितनी होगी, और मॉनेटरी पॉलिसी सेट करता है central bank of the country, India के केस में reserve bank of India, whereas fiscal policy set करती है भारत सरकार। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि Unacademy का कॉम्बो ऑफर अवेलेबल है। सिंपली यहाँ पे जाओ कमेंट सेक्शन में, आपको लिंक यहाँ पे मिल जाएगा कॉम्बो ऑफर का, click on this combo offer और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं ये यूनिक कॉम्बो जिसके अंडर आप यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी यहाँ पे आप कर पाओगे। सिंपली यहाँ पे क्लिक करो पिक ए प्लान पर और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं 12 मंथ, 24 मंथ का कोर्स।
इंटरेस्टिंग बात अभी के लिए ये है कि आपको तीन महीने एक्स्ट्रा मिलेंगे अगर आप अभी परचेज कर लेते हैं। ये ऑफर खत्म हो जाएगा इकतीस अगस्त 2021 तक। मगर जो प्राइस यहाँ पे लिखा है ये पे मत कर देना, यूज करो यहाँ पे promo code P D ten and the prices will fall. So use the promo code P D ten and save your hard earned money. So इसी नोट के साथ ये है यहाँ पर वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.